How to fix Jio Security App signed up error problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Jio Security App पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए दोस्तों आप अकाउंट को साइन अप करने जा रहे हैं, लेकिन आपको यहाँ पे ओटीपी ने स्टक करवा दिया है, यहाँ पे ओटीपी आपको नहीं मिल पा रहा है। तो दोस्तों कैसे आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करना है, आज के इस वीडियो पर मैं आपको यही चीज़ बताने वाला हूँ, इसी के रिलेटेड सॉल्यूशन आपको देने वाला हूँ, ठीक है। और आपका प्रॉब्लम भी दोस्तों डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा, और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ओटीपी जो है हमें अभी तक नहीं मिल रहा है, मैंने रिसेंड कर दिया आ, लेकिन आप यहाँ पे देख लीजिएगा एक भी मैसेज मुझे नहीं आ रहा है, ठीक है, एक भी मैसेज नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट भी कर लेते हैं, लेकिन आ, मिलेगा तो नहीं, ठीक है। मैंने काफ़ी देर से सॉल्यूशन कर रखा है, यहाँ पे देखते हैं, और यहाँ पे भी आ, ये मैसेज तो नहीं है, ठीक है। आप भी देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी मैसेज नहीं आया हुआ है, ठीक है। तो अपने जो Jio Security App है उसमें ओटीपी का अगर आपको भी प्रॉब्लम है तो क्या आपको फॉलो करना होगा। दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप यहाँ पे अपना मोबाइल का SMS spam and block list check कीजिए, क्योंकि दोस्तों अगर आपने अननोन नंबर को ब्लॉक कर रखा है तो आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं, ठीक है। तो अननोन नंबर ब्लॉक होना नहीं चाहिए आपके एसएमएस पे, साथ ही साथ मोबाइल पे रिचार्ज होना चाहिए, इनकमिंग आउटगोइंग सब कुछ इनेबल्ड होना चाहिए। अगर बंद है तो रिचार्ज कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे ये भी चेक करना है कि आपका नेटवर्क सही है या नहीं है, ठीक है। नेटवर्क के रिलेटेड दोस्तों मैं आपको सॉल्यूशन बता दूंगा। आप सिंपली सेटिंग पर जाके सिस्टम पर क्लिक कीजिए, रीसेट ऑप्शन पे जाइए, reset WiFi mobile and Bluetooth पे जाइए, रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर जाके सिम सेलेक्ट कीजिए, रीसेट सेटिंग पर क्लिक कीजिए और नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कीजिए। ये प्रोसेस करते वक्त आपको मोबाइल पासवर्ड पूछा जाएगा तो वो भी भर दीजिएगा, ठीक है। तो नेटवर्क को फिक्स करना भी ज़रूरी है, और उसके बाद आप मोबाइल को रिस्टार्ट करके चेक करके देख सकते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो दोस्तों अच्छी बात है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाते हैं ये सॉल्यूशन करने के बाद भी, तो आपको जाना है app and notification. App and notification manage app install app के ऑप्शन पे आपको जाना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके Jio Security App सर्च कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करते आइए, ये रहा। उसके बाद कर देना है force stop, okay, and then storage and cache, क्लियर स्टोरेज कर देना है, ठीक है, क्लियर स्टोरेज ओके, और उसके बाद बैक कर देना है। बैक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे परमिशंस कम्प्लीटली अलाउ करना होगा। उसके बाद मोबाइल डेटा एंड वाईफाई पे जाइए, बैकग्राउंड डेटा को इनेबल कीजिए और ये दो सेटिंग को ऑफ करके रखिए अगर आपके मोबाइल पे ये सेटिंग लिखा हुआ है disable wifi disable data uses. लेकिन अगर आपके मोबाइल पे यहाँ पे सिर्फ लिखा हुआ है वाईफाई एंड डेटा यूजेस और अगर ये बंद है तो इसको ऑन करना पड़ेगा, ठीक है। तो अपना मोबाइल पे देख के सेटिंग को फॉलो कीजिए। उसके बाद दोस्तों मैसेज पे जाइए, मैसेज पे जाने के बाद कर दीजिए फोर्स स्टॉप ओके। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है storage and cache, clear storage okay. उसके बाद बैक करना है, क्योंकि दोस्तों कई बार मैसेज स्टक हो जाते हैं, ठीक है। तो मैसेज का डेटा भी क्लियर कर देना होगा और उसके बाद इसका परमिशन को भी अलाउ करना है। एंड then दोस्तों मोबाइल को रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपका Jio Security App में आप जाइए, ठीक है। जाके दोस्तों यहाँ पे आप अपना नंबर ऐड कीजिए और दोबारा से एक बार ट्राई करके देखिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे लोडिंग ले रहा है दोस्तों, अभी आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर ऐड कर देना है। तो ऐड कर दिया, उसके बाद जनरेट करते हैं ओटीपी। तो जैसे ही ओटीपी यहाँ पे हमें मिलेगा तो इसको लॉगिन कर लोगे। The triple eight four two nine, triple eight four two nine. तो ये हो गया ओटीपी, ठीक है। तो वैलिडेटिंग कर रहा है और ये आप देख सकते हैं दोस्तों प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो चुका है कम्प्लीटली और लोडिंग ले रहा है अपना Jio Security App. उसके बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। सॉल्व हो जाएगा नहीं, यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। और ये आप देख सकते हैं जियो सिक्योरिटी हमारे मोबाइल पे लग चुका है। और इस तरीके से दोस्तों आप Jio Security App को यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे sign up OTP not receiving problem solve हो चुका है। तो अगर आपको इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम है तो सिंपली आप इसी सॉल्यूशन को फॉलो आप ज़रूर से कर लीजिएगा। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.